नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो हाल ही में एक्सिस ने एक एक nifty 500 का Index Fund निकाला है जो कि मार्केट का पूरा कैपिटलाइजेशन को कवर करेगा, मैक्सिमम 90% कैपिटलाइजेशन को कवर करने वाला है। तो लार्ज कैप भी आएगा इसके पास, मिड कैप भी रहेगा, स्मॉल कैप भी रहेगा। देखेंगे इसके बारे में। तो ये लॉन्च हुआ है, NFO लॉन्च हुआ है 26 जून को 2024 में और एंड होने वाला है नाइन्थ ऑफ जुलाई 2024। तो थोड़ा बहुत टाइम है, जो भी लगाना चाहते हैं, पैसे इन्वेस्ट करना चाहते हैं, लगा सकते हैं यहाँ पर। तो देख लेते हैं फंड के बारे में। ये बेंचमार्क है, ट्रैक करेगा निफ्टी 500 DRI को और ये प्रोडक्ट सूटेबल है किनके लिए, लॉन्ग टर्म, जिनका वेल्थ वेल्थ क्रिएशन, जिनका जिन, जिनका टारगेट है लॉन्ग टर्म के लिए रखना चाहते हैं पैसा। और निफ्टी 50 या निफ्टी 100 के एक अच्छा ऑल्टरनेटिव बन जाता है। क्यों ऑल्टरनेटिव बनता है अच्छा, वो हम लोग देखेंगे नीचे जाके। तो देख सकते हैं इंडिया अभी फिलहाल अभी करंटली 5 ट्रिलियन डॉलर्स का इकोनॉमी जीडीपी को छूने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए यूएस का मैक्सिमम है 55, चाइना 8.8, जापान 6.4, हांगकांग 5.2, इंडिया 4.7। जितना इंडिया का जीडीपी ज़्यादा अच्छा होगा, मार्केट कैपिटलाइजेशन ज़्यादा अच्छा होगा, उतना मार्केट में अपॉर्चुनिटी रहेगा इन्वेस्टर्स के लिए। तो यहाँ पे इन्वेस्ट क्यों करना चाहिए? Basically India economy is expected to undergo rapid sustained expansion over the next few decades. This will create a massive opportunity for investors. जितना ज़्यादा इंडियन इक्विटी मार्केट ऊपर उठेगा उतना ज़्यादा मार्केट कैपिटलाइजेशन जाएगा ऊपर और वैसे ही इन्वेस्टर्स के लिए पैसा छापने के लिए अच्छा मौका मिलेगा। तो निफ्टी 500 क्यों? Basically 90% of market capitalisation cover करता है ये, around 92% of India's listed universe. Diversify किया हुआ है लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप में, तो आपको सारे यूनिवर्स का एक्सपोजर मिल जाएगा यहीं पर। और ये मोस्ट ट्रैक्ड इंडेक्स है बाय फंड मैनेजर्स। तो एक्टिव फंड मैनेजर्स में 190, 190, 190 active mutual fund schemes already है और एयूएम ऑलरेडी मैनेज किया हुआ है 10 लाख करोड़ का। तो ये काफी पॉपुलर एक, एक, एक इंडेक्स है बेसिकली। तो लार्ज कैप में देख सकते हैं, लार्ज कैप में फाइव हंड्रेड जो है, फाइव, फाइव हंड्रेड जो, जो स्टॉक्स इन्होंने ये लोग पिक करेंगे, वहां पर लार्ज कैप का एलोकेशन होगा 74.5%, मतलब एलोकेशन मतलब diversification across market cap. Mid cap में है 16.6 और स्मॉल कैप में है 8.9%। और रिटर्न्स के मामले में बात करें तो देख, देख सकते हैं अच्छा खासा रिटर्न्स भी दिया हुआ है। वन ईयर में देखिए, लास्ट वन ईयर में 35, 3 इयर्स में 18, 5 इयर्स में 17, 7 इयर्स में 15, 10 इयर्स में 15, 15 इयर्स में 13। तो निफ्टी 50 को अच्छे से टक्कर दे रहा है, इनफैक्ट बीट कर रहा है यहाँ पर। ये एक निफ्टी 50 का चार्ट है in black and Nifty 500 का इन मेरून। यहाँ पे देख सकते हैं कितना अच्छे से बीट किया हुआ है। एक लाख रुपए अगर लगाते हैं आप 1999 में, निफ्टी 50 आपको बना के देता है 14.4% के हिसाब से 26.5 लाख। वहीं पर निफ्टी 500 आपको बना के देता 15.66% रिटर्न्स के हिसाब से 37.6 लाख। तो काफ़ी अच्छी, अच्छे तरीके से निफ्टी 50 को बीट कर रहा है ये। तो एक अच्छा ऑल्टरनेटिव बन, बन जाता है इन्वेस्टर्स के लिए, रादर देन निफ्टी 50 में लगाना, निफ्टी 500 पे लगाइए। तो यहाँ पे बोल रहा है कि लार्ज कैप में इंडिया लिस्टेड मार्केट साइज जो कवरेज है, लार्ज कैप है 64%, मिड कैप आता है 18% और स्मॉल कैप आता है 10%। ये मार्केट कैप मतलब मैक्सिमम पैसा लार्ज कैप में लगा हुआ है, मार्केट कैपिटलाइजेशन में 64% कवर करता है मार्केट का कैपिटलाइजेशन लार्ज कैप ने। मिड कैप कवर करता है 18%, स्मॉल कैप कवर करता है 10%। यहीं पर निफ्टी 500 आप जब लेंगे आप तो टोटल मार्केट को कवर कर लेगा ये, लार्ज कैप भी आएगा, मिड कैप भी आएगा, स्मॉल कैप भी आएगा। तो 92% मार्केट का कैपिटलाइजेशन कवर कर रहा है। साइज कवरेज देखिए लार्ज है, ला, लार्ज कैप में लार्ज, लार्ज ही रहेगा, मिड कैप में मिड ही रहेगा, स्मॉल कैप में स्मॉल ही रहेगा। निफ्टी 500 में ऑल इन वन सारे सेक्टर्स का, का डिस्ट्रीब्यूशन रहेगा इस फंड में। सेक्टोरल लेवल डिस्ट्रीब्यूशन देख लेते हैं, लो है टॉप 3 टू फाइव फिफ्टी, फिफ्टी थ्री परसेंट जो 17 सेक्टर कवर करता है। लार्ज कैप में only 17 sectors are, are being covered. Mid cap में 20 सेक्टर कवर करता है ओनली, स्मॉल कैप में 21 सेक्टर कवर करता है, ये मॉडरेट है। और यहीं पर देखिए निफ्टी 500 भी मॉडरेट है, 21 सेक्टर्स, मतलब स्मॉल कैप का भी, small cap total index cover करता है, निफ्टी 500 भी स्मॉल लार्ज और मिड मिला के टोटल 21 सेक्टर से कवर करता है। मतलब टोटल जो जितना सेक्टर्स है इंडिया में सारा सारा सेक्टर ही कवर कर रहा है। स्टॉक लेवल डाइवर्सिफिकेशन भी इन लोगों का मॉडरेट रहेगा। तो बेंचमार्क देख लेते हैं निफ्टी 500 टीआरआई, जैसे मैंने बताया फंड मैनेजर है कार्तिक कुमार और सचिन रेलेकर, ये आप गूगल में जाके सर्च कर लीजिए इनके बारे में। दस रुपए से एनएवी स्टार्ट होने वाला है, मिनिमम इन्वेस्टमेंट होगा हंड्रेड रुपीज से, और एग्जिट लोड होने वाला है zero point two five percent अगर आप पंद्रह दिन के अंदर निकाल लेते हैं पैसा, ठीक है। पंद्रह दिन के बाद अगर निकालते हैं तो, तो कोई पैसा नहीं लगेगा। तो जैसे मैंने बताया, एंड करते हैं वीडियो के ये किन लोगों के लिए परफेक्ट है, जो लोग भी अच्छा खासा एक्सपोजर चाहते हैं Nifty large cap, mid cap, small cap तीनों मिला के एक अच्छा एक्सपोजर चाहते हैं और हाई वोलेटिलिटी नहीं चाहते। मान लीजिए मल्टी कैप या फ्लेक्सी कैप जैसा वो लोग, वो तो इक्विटी स्कीम्स हो गया, एक्टिवली मैनेज स्कीम्स रह, रहते हैं, तो टोटल ज़्यादा डाइवर्सिफिकेशन करना चाहते हैं अपने पोर्टफोलियो में ज़्यादा स्टॉक्स लेके, तो उन लोगों के लिए परफेक्ट होने वाला है ये। तो गाइस वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए। Thank you so much for watching, have a very good day.